दोस्तों, तेरी मेरी सबकी बात में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे मौजूदा परिस्थिति की और इस परिस्थिति से निकलने के लिए हमारे पास क्या विकल्प होना चाहिए, इस विकल्प की बात करेंगे। और इस विकल्प पे बातचीत के लिए हमारे बीच मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार, राज्यसभा टीवी के पूर्व कार्यकारी संपादक उर्मिलेश जी, और मैं उर्मिलेश जी का इस शो में स्वागत करता हूं। उर्मिलेश जी, देश की जो परिस्थिति है उस पर अलग-अलग तरीके से लोग बात कर रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, पूछ रहे हैं और क्या रास्ता होना चाहिए उसकी तरफ अपने सुझाव दे रहे हैं। कई बार जो लोग नहीं चाहते हैं कि ये बातचीत हो, वो यह आरोप लगाते हैं कि आप तब कहाँ थे जब इस देश में इमरजेंसी लगी थी, आप तब कहाँ थे जब इस देश में महंगाई, बेरोजगारी, इन तमाम चीज़ों से देश जूझ रहा था, आप तब क्यों नहीं बोले थे। हम लोग जवाब देते हैं, चूँकि नौजवान हैं, कि हम इमरजेंसी के दौर में पैदा ही नहीं हुए थे। लेकिन आज जो अघोषित इमरजेंसी है, उस इमरजेंसी के बारे में बातचीत करना और उस इमरजेंसी के खिलाफ संघर्ष करना, ये हम युवाओं की जिम्मेवारी है और हमारे लिए यही देशभक्ति है, यही राष्ट्र सेवा है। इस तरह से जो सवाल पूछे जाते हैं कि आप तब कहाँ थे, मैं समझता हूँ कि यहाँ से ही हम लोगों को विकल्प की बात करनी चाहिए और मौजूदा परिस्थिति में जो समस्याओं से यह देश जूझ रहा है उसमें विकल्प तलाशने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि आप इमरजेंसी के दौर में भी रहे होंगे, आपने उस दौर को भी देखा होगा। तो मेरे ख्याल से वह उस वक्त छात्रों और नौजवानों ने किस तरीके से इस देश में इमरजेंसी के ख़िलाफ़ अपनी बात की और एक विकल्प ढूंढा, ये अलग बात है कि आज उस विकल्प का ही नतीजा है कि हम कई तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं। लेकिन समस्याएं होना यह कोई नई बात नहीं है, लेकिन समस्याओं को पूरी तरीके से नज़रअंदाज कर देना और समस्या की तरफ इंगित करने वाले जो लोग हैं उनको टेरराइज करना, उनको परेशान करना, उनको तंग करना, उनको जेल में डालना, उनकी नौकरी छीन लेना या फिर उनकी हत्या तक कर देना, गौरी लंकेश का उदाहरण हमारे सामने है। तो इस इन परिस्थितियों को लेकर के आप क्या राय रखते हैं?
देखिए, <clears throat> मैं समझता हूँ कि हमारे समाज में, हमारे देश में आ, विकल्प की जो भूख है लोगों में, समाज के अलग अलग तबकों में, वो अगर देखा जाए तो छठें दशक के बाद सातवें दशक के आसपास शुरू हो गई थी। शुरू में तो ये था कि अपने देश में आज़ाद मुल्क हुआ था, सपने थे लोगों के, आशाएं थीं और विश्वास भी था, क्योंकि Nehru जैसा कद्दावर नेतृत्व था, Gandhi जी का की हत्या हो चुकी थी। तो उसके बाद जब देश आज़ाद हुआ और नया नेतृत्व सामने आया तो बहुत दिनों तक ऐसा था कि कोई विकल्प की ज़रूरत नहीं थी। लोगों को लगता था कि ये जो हमें मिला है ये आज़ादी की लड़ाई में तपे तपाए लोग हैं, और सब कुछ ठीक हो जाएगा। 1953 आते आते बहुत सारे ऐसे काम होने लगे थे, ऐसे कदम उठाए जाने लगे लगे थे कि जो लगा कि सत्ता उतनी लोकतांत्रिक नहीं है जितना हमने आज़ादी की लड़ाई के समय परिकल्पना की थी या जो हमने सोचा था। आज जो रिक्तता या एक तरह एक वैक्यूम है, एक विकल्पहीनता आपको दिखाई दे रही है, वो शायद इसीलिए है कि हम उस समय की जटिलताओं को समझ नहीं पाए। हम हम हमने ये नहीं समझा कि अपने देश में जो शिक्षा जिस तरह से होनी चाहिए थी, जिस तरह का हेल्थ केयर सिस्टम होना चाहिए था, जिस तरह की लोकतांत्रिक संरचना समाज की बननी चाहिए थी। भाई 1950 में जब संविधान सौंपा जा रहा था देश की जनता को, तब अंबेडकर साहब ने कहा कि हमारे देश में हम आज़ाद हो गए हैं, एक एक व्यक्ति एक वोट का सिद्धांत तो हमारे यहाँ लागू रहेगा, लेकिन गैर बराबरी बनी रहेगी आर्थिक स्तर पर, और जब तक ये बनी रहती है सामाजिक और आर्थिक गैर बराबरी की बात उन्होंने की, तब तक हम सचमुच लोकतांत्रिक नहीं होंगे और एक दिन अन्याय के शिकार लोग खड़े होंगे और इस अन्यायी व्यवस्था पर सवाल उठाएँगे, उसको ध्वस्त करने में जुटेंगे। तो मैं समझता हूँ कि आज वही स्थिति है, एक गैर बराबरी से भरा हुआ समाज, तमाम तरह की जटिलताओं से भरा हुआ समाज, जो विकल्प की शक्तियाँ हैं या जो दावा करती हैं कि उनके पास बेहतर विकल्प है, उन्होंने भी इसको सही ढंग से नहीं समझा और सामाजिक आर्थिक गैर बराबरी बढ़ती रही। ये वो वजह है जिसकी वजह से मैं समझता हूँ हम लोग विकल्पहीनता के एक भंवर में फंसे दिखाई पड़ रहे हैं।
इस देश के अंदर Congress ने रूल किया, अलग अलग तरह की रीजनल पार्टीज़ ने रूल किया, जेपी मूवमेंट के बाद जो लोग सत्ता में आए समाजवाद का सपना लेकर के, लोगों ने उनके ऊपर भी अपना भरोसा दिखाया। देश के कुछ हिस्सों में वामपंथी सरकारें भी बनी। क्या ये कहना गलत होगा कि इनका जो विचार था, इनके जो सिद्धांत थे, उन सिद्धांतों को लागू करने में ये लोग विफल हुए, चाहे वो लिबरल हों, प्रोग्रेसिव हों, डेमोक्रेटिक हों या लेफ्टिस्ट हों या सोशलिस्ट हों, तो वो लागू नहीं करने की वजह से आज जो है एक ऐसी सरकार कायम हुई है जिनका इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है और एक एक करके उन प्रतिमानों को, उन सिद्धांतों को और उन विचारों को ये पूरी तरह से धूमिल कर देना चाहते हैं।
या सोशलिस्ट हों। जी।
उसका उदाहरण हम देख रहे हैं कि त्रिपुरा जीतने के बाद सबसे पहले लेनिन की मूर्ति गिराई गई और तर्क यह दिया गया कि लेनिन चूँकि विदेश का आदमी है, देश में उसका कंट्रीब्यूशन नहीं है, इसलिए उसकी मूर्ति तोड़ी जा सकती है। अगले ही दिन जो है फिर पेरियार की मूर्ति तोड़ दी गई। पेरियार की मूर्ति तोड़ने के बाद जो है अंबेडकर साहब की मूर्ति तोड़ दी गई। और इन सभी घटनाओं के बीच एक घटना यह भी हुई कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी के के मुंह के ऊपर कालिख लगा दिया गया।
अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी के ऊपर कालिख लगाने वाले जो लोग हैं, बंगाल सरकार ने, बंगाल की पुलिस ने तुरंत उनको गिरफ्तार कर लिया। लेकिन त्रिपुरा में घटना को अंजाम देने वाले जो लोग हैं, तमिलनाडु में जो घटना को अंजाम देने वाले लोग हैं, या मेरठ में जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की मूर्ति तोड़ने वाले लोग हैं, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो आज भी एक फ़र्क तो दिखाई देता है कि बीजेपी और RSS संघ परिवार एक तरफ है, उनका राजनीतिक दर्शन एक तरफ है, और दूसरी तरफ अंबेडकर अंबेडकरिज्म हो, मार्क्स हो, पेरियार हो, लेनिन हो या फिर Gandhi हो, इनका दर्शन एक तरफ है। तो इन सारे दर्शनों के बीच में कहीं ना कहीं एक कॉमन स्पेस है, एक शेयर्ड मेमोरी है इनकी, और आपस में बैठने की, लड़ने की, संघर्ष करने की और देश के निर्माण करने का एक इतिहास है। लेकिन इन सबसे बिल्कुल अलग थलग जो दूसरा धरा है, जो एक एक करके इन सबको ख़त्म कर देना चाहता है। लेनिन की तो सिर्फ मूर्ति तोड़ी गई है, Gandhi जी की तो हत्या ही कर दी गई, और राम के नाम पर राजनीति शुरू करके नाथूराम की मंदिर जो लोग बना रहे हैं, तो क्या इनके खिलाफ इन तमाम शक्तियों को एकजुट नहीं होना चाहिए?
लेकिन मैंने कभी नहीं सुना कि उनका कोई मंदिर बनाने की कोशिश हो रही है, उनकी मूर्ति स्थापना की कोई कोशिश हो रही है नाथूराम गोडसे जैसे हत्यारे की। लेकिन इस रिजीम में जब से यह सत्ता आई है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई मंत्री संतरी या कोई बड़ा आदमी उसको करा रहा है या नहीं करा रहा है, मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन ऐसे दुस्साहसी लोगों को क्या कहेंगे जो बाकायदे मूर्ति और मंदिर स्थापित करने की बात कर रहे हैं उनके नाम पर। तो ये ये इस देश में जो आज का निज़ाम है, ये कहीं ना कहीं जो संदेश इसका जाता है, इसके सोच का, इसके विचारधारा का, उससे इस तरह के उपद्रवी लोगों को साहस या दुस्साहस उनका बढ़ता है। इसमें दो चीज़ों को ज़रूर हमें आज टेकअप करना होगा और सेल्फ क्रिटिकल होना पड़ेगा। देखिए, एक सिक्सटी सेवन, सिक्सटी नाइन का वो दौर था जब डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और उनके और जो मित्रगण हैं, उन्होंने गैर कांग्रेसवाद का नारा दिया। मैं ये कभी नहीं कहता कि गैर कांग्रेसवाद का नारा उस वक्त बिल्कुल गलत था। ठीक है, आप Congress को हटाना चाहते हैं, उसकी सरकार को हटाना चाहते हैं, तो आपके एजेंडे पर काम होना चाहिए था कि आपका एजेंडा क्या है। क्या आप नई सरकार लाएंगे तो लैंड रिफॉर्म्स करेंगे, क्या गैर बराबरी ख़त्म करेंगे, क्या शिक्षा में बराबरी लाएंगे। आप आप शिक्षा में बराबरी जो है ये कोई समाजवादी और वामपंथी नारा नहीं है, ये पूंजीवादी नारा भी है। आप ब्रिटेन में जाकर देखिए, फिनलैंड में जाकर देखिए, डेनमार्क में जाकर देखिए, आम जो लोग हैं और जो वहाँ के तथाकथित बड़े लोग हैं, सबके बच्चे एक जैसे स्कूलों में पढ़ते हैं। एक बार मैं स्वयं बर्मिंघम में आ, एक स्कूल देखने गया, वहाँ की सरकार ले गई, हम सारे एडिटर्स एक डेलीगेशन में गए थे। वहाँ पता चला कि एक वहाँ के आ, बहुत बड़े राजनेता थे, उनका बेटा और उनके ड्राइवर का बेटा दोनों एक ही स्कूल में पढ़ रहे थे। I mean health care से लेकर के और एजुकेशन के क्षेत्र में पूंजीवादी मुल्कों ने भी बहुत बेहतर काम किए हैं।
लेकिन वो पूंजीवादी जनतंत्र हम इसीलिए कहते हैं ना उनको कि भाई, लेकिन हमारे मुल्क में आज़ादी के बाद भी इन चीज़ों पर काम नहीं हुआ, तो समाजवादियों ने भी कोई काम नहीं किया इस तरह का। जो अब जैसे बिहार है, बिहार में लैंड रिफॉर्म्स की कोशिश 1947 से ही शुरू हो गई, लेकिन आज तक क्या बिहार में कोई भी निज़ाम ये कह सकता है कि उसने एक बहुत ज़रूरी एजेंडा जो लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए ज़रूरी था, जो विकास के लिए बहुत ज़रूरी था, लैंड रिफॉर्म्स कोई क्रांति का एजेंडा नहीं है, गैर बराबरी ख़त्म करने का एजेंडा है, विकास को गति देने का एजेंडा है, एक सही ढंग से जो लोकतांत्रिक जो चेतना है और प्लस जो प्रोडक्टिव फोर्सेज हैं उनका भी विकास और विस्तार वो करता है, लेकिन इसकी कोई कोशिश सार्थक ढंग से नहीं की गई। तो मेरा ये मानना है कि कहीं ना कहीं जो आप आवाम के इश्यूज़ को आपने टेकअप नहीं किया और जो लोग 1925 में RSS बना करके और आज़ादी की लड़ाई में जो हिस्सेदार ही नहीं थे, वो लोग कोने में बैठ करके इंतज़ार करते रहे। हम बहुत सारे जो डेमोक्रेट्स हैं, सेकुलर हैं, साइंटिफिक सोच आ, आ, के अपने को पैरोकार मानते हैं, वो सोचते रहे कि ये लोग फालतू पार्कों में क्या डंडा लेकर के हाफ पैंट पहन करके घूमते रहते हैं, लेकिन वो अज्ञान का आनंद लोग बुनते रहे, वो पूरे समाज में अज्ञानता को स्थापित करते रहे कि देखिए आज का जो दौर है, बहुत अगर मैं इसको इसको थोड़ा इसका संक्षिप्तीकरण करूं कि Congress के पास जो सपना था उसने 60-70 दशक तक पूरा करने की कोशिश की आज़ादी की लड़ाई का जो ड्रीम, जो उनका विज़न था, स्वप्न भंग की स्थिति हुई, इसीलिए विधायक दलों की सरकारें बनी कई जगह। बहुत जल्दी स्वप्न भंग हो गया उसका, उससे भी लोगों का मोह भंग हो गया जिस तरह की सरकारें बनी। एक बात आई ज़रूर कि भाई इंदिरा जी ने जो प्रीपर्स और ये सब कोयला खदानों का नेशनलाइजेशन वगैरह वगैरह किया, समाजवाद का नारा लगाया, कुछ लोगों को लगा कि हाँ कुछ करने जा रही हैं, लेकिन तब तक कुछ ही दिनों के बाद प्रचंड बहुमत वाली वो सरकार जो है इमरजेंसी लगा दी और तानाशाही के खिलाफ भ्रष्टाचार को डिफेंड करने लगी। गुजरात, बिहार सब जगह आंदोलन हुए, लेकिन जो लोग उस आंदोलन से उभर कर आए वो कुछ ही साल के अंदर, महज दो तीन सालों के अंदर बुरी तरह एक्सपोज हो गए। आज वो जितने सूबों में हैं, आप देखिए उनकी क्या स्थिति है। अब रही वामपंथियों की बात, मैं थोड़ा सा इनको भी उठा, इनके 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 भी बारे में कहना चाहता हूँ कि देखिए एक ज़माने में मुझे याद है कि सीपीआईएम का कि सलकिया सलकिया प्लेनम हुआ था, उसमें ये सोच था कि भाई हम आ, कैसे वामपंथी मोर्चे की भी सफलताएँ और उपलब्धियाँ हैं उनको हिंदी क्षेत्रों में हम ले जाएंगे। अब ये विचार करने की ज़रूरत है कि हिंदी क्षेत्रों में वो क्यों नहीं उसका विस्तार हुआ, इस पर विचार करने की ज़रूरत है। तो मुझे लगता है कि इसी दरमियान ये जो सत्तर अस्सी का दशक है, नब्बे का दशक है, फिर ग्लोबलाइजेशन आ गया, और ग्लोबलाइजेशन के दौर से पहले और उसके बाद मैं समझता हूँ कि RSS जो नागपुर तक बैठा था या दूसरी जगहों पर था या छोटे-छोटे और काम करता था, विधायक दल में सरकारें बनाता था, संयुक्त विधायक दल में, उसने भरपूर इस्तेमाल किया। एनडीए की जब सरकार बनी वाजपेयी जी के नेतृत्व में, उस वक्त एक ट्रायल था और उस समय भी लेकिन उन्होंने दिखाया था, संविधान में समीक्षा की बात आई थी, बाकायदे एक कमीशन बन गया था। वो तो doctor K R professor K R Narayanan जैसा राष्ट्रपति उस दौर में था, जिन्होंने साफ साफ स्टैंड ले लिया कि संविधान की समीक्षा का कदम नहीं उठाया जाना चाहिए, और तब वाजपेयी सरकार को विड्रा करना पड़ा। मैं एक, मुझे अभी ये एक याद आया के आर नारायणन का वह कदम। नारायणन साहब ने वीर सावरकर को भारत रत्न देने के वाजपेयी सरकार के प्रस्ताव को खारिज कर दिया था और इसके लिए झगड़ा नहीं किया। उन्होंने वाजपेयी जी को समझाया कि आप ये क्या कर रहे हैं, और वो विड्रॉ हो गया। तो मैं ही कहता हूँ कि एजेंडा उस समय उस समय भी RSS का था, लेकिन एक तो बहुमत की सरकार नहीं थी, गठबंधन पर निर्भर थी, और दूसरे बेहतर किस्म के लोग बड़े पदों पर भी थे, समाज में भी रेजिस्टेंस था। कहीं ना कहीं स्वप्न भंग की स्थिति हर जगह है। Congress के साथ I think I think बड़े सपने अगर आपके पास नहीं होंगे तो यही होगा स्थिति, चाहे सपने अच्छे हों या बुरे हों। बुरे सपने भी देखने वाले लोग जैसे RSS, एक बहुत भयावह सपना, बहुत डरावना सपना उनका है, लेकिन वो उनके पास स्वप्न है, इसलिए उनके कार्यकर्ता, उनके लोग खुराफात कर रहे हैं अपने उस कथित सपने को पूरा करने के लिए। वो क्या है? हिंदू राष्ट्रवाद बनाना, हिंदू राष्ट्र बनाना, एक ऐसा राष्ट्र जो जनतंत्र का सफाया कर देगा, जो गैर बराबरी को बर, को बरकरार रखते हुए, अज्ञानता को बरकरार रखते हुए, बल्कि उसको बढ़ाते हुए एक अजीब तरह का तानाशाही शासन लाएगा। इसके लिए उन्होंने अज्ञान का इतना विस्तार किया है, इतना प्रचार किया है। और मैं समझता हूँ कि जो उलट हैं इसके, जो वाकई मानवीय हैं, जो वाकई इस दुनिया को बदलना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं उनके अंदर ये कमी है कि वो क्यों नहीं उसका विस्तार कर पा रहे हैं, क्यों नहीं वो लोगों तक जा पा रहे हैं। हमें लगता है इसकी एक बड़ी वजह यही है कि भारत के समाज को हमने समझने में कोई चूक की है, और वो है यहाँ की वर्ण व्यवस्था से लेकर के यहाँ के यहाँ के शासक आभिजात्य और जो उत्पीड़ित समाज है उनके रिश्तों की कहानी को हमने कहीं ना कहीं नज़रअंदाज किया है। और वो इसलिए भी हम उसको पटरी पर नहीं ले आ पाए क्योंकि हमारे यहाँ आत्मनिरीक्षण और आत्मालोचना थ्योरेटिकली बहुत आ, ये ये मजबूत पॉइंट रहा है आ, तमाम तरह के समाजवादियों वामपंथियों का। हम बहुत आलोचक आत्मालोचक अपने को कागज़ पर कहते हैं, लेकिन शायद व्यवहार में वो चीज़ें उतनी आ, नहीं उतर पाई हैं। ये भी एक कारण हो सकता है।
इसमें सर दो बात मुख्य रूप से जो आप कह रहे हैं निकल के आ रही है। एक तो ये कि RSS यदि सरकार में हो या ना हो, लेकिन अपना वैचारिक काम जो है वो लगातार करती रही।
बिल्कुल।
इमरजेंसी के दौरान जो जेपी मूवमेंट था, जेपी मूवमेंट का सबसे ज़्यादा लाभ यदि किसी को मिला तो वो बीजेपी को मिला।
एग्जैक्टली।
अगर हम ये कह दें कि बीजेपी का फुल फॉर्म बिहाइंड जेपी, कहना जो है वो ठीक रहेगा।
और जेपी ने RSS को समर्थन किया अनेक मुद्दों पर, अगर आप जेपी के बयानों को उस समय के देखें और उसके बाद के।
हाँ। जी।
जी।
तो जे हालांकि बड़े बड़े उस वक्त के जो जनवादी कवि थे, जैसे मैं नागार्जुन को याद कर पा रहा हूँ कि वह भी इमरजेंसी के खिलाफ जेल गए और जेल से निकलते ही उन्होंने एक बहुत ही बहुत ही ऐसी तरह की बयानबाजी की जिसको पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बोला नहीं जा सकता है।
नागार्जुन,
मतलब वो RSS को समझ चुके थे और बिल्कुल उसके खिलाफ हो गए और उन्होंने माना कि मुझे इसमें शामिल नहीं होना चाहिए था।
बिल्कुल।
कि उस वक्त का नौजवान जो है वो पूरे उत्साह से वो इमरजेंसी के खिलाफ उस आंदोलन में शामिल हुआ। लगभग कई राज्यों में जो है सरकारें बदली गई, एक नया युवाओं का नेतृत्व खड़ा हुआ और उन युवाओं का नेतृत्व ही कई राज्यों को बाद में चलाया भी। मतलब यह है कि इमरजेंसी के बाद का जो वैचारिक लाभ सबसे ज़्यादा किसी को मिला वो बीजेपी को मिला, और जेपी मूवमेंट के बाद जो वैचारिक काम दूसरे लोगों को करना चाहिए था उन्होंने वो वैचारिक काम नहीं किया। इसका एक, एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो मैं समझता हूँ कि Congress और दूसरी राजनीतिक पार्टियाँ ये समझती थी कि राज्य का काम है लोगों को शिक्षा देना सैद्धांतिक तौर पे, लेकिन सरकार में रहते हुए वो सरकारी संस्थानों को मजबूत करने पे ध्यान नहीं दे रहे थे।
जी,
रादर देन कि RSS का ये मानना था कि राज्य और समाज का जो चरित्र है उसको एक कर देना है, उसके बीच में जो अंतर है उस अंतर को पाट देना है। इसीलिए वो अपना पैरेलल स्कूल सिस्टम जो है इस पूरे देश के अंदर खड़ा किए, अलग-अलग लोकतांत्रिक इंस्टीट्यूशन में अपने लोगों को घुसाया बिठाया। देश के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि पूर्व सेनाध्यक्ष को मंत्री बनाया गया है और वो सेनाध्यक्ष जो हैं वो RSS का ड्रेस
और आगे न जाने और भी कुछ बने।
कुछ लोग बने, वो बाकायदा ड्रेस पहन करके उसके ड्रिल में शामिल होते हैं और आरोप भी लगाती है RSS की दूसरे राजनीतिक दल दल जो है वो सेना पे राजनीति कर रही है, जबकि सेनाध्यक्ष को ही जो है वो मंत्री बना देते हैं। तो उनका नैरेटिव जो है वो जनता के बीच में जा रहा है, वो चला पा रहे हैं, क्योंकि वो युवाओं के दिमाग में जहर भरने में कामयाब होते हैं, युवाओं को अपने साथ वो जोड़ करके रखते हैं। ये बात बिल्कुल सही है। तो वो जो वैचारिक काम था, वो वैचारिक काम जो नहीं किया गया, एक तो सवाल ये बनता है कि उस वैचारिक काम को कैसे किया जाए। ऐसा नहीं है कि उसको आ, सिर्फ और सिर्फ किसी राजनीतिक दल की आलोचना करने मात्र से जो है कोई रास्ता निकलेगा।
लेकिन लेकिन एक ईमानदार कोर्स करेक्शन होना चाहिए। मैं किसी एक पार्टी के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं किसी एक पंथ के लिए भी नहीं कह रहा हूँ, वाम पंथ हो चाहे समाजवादी पंथ हो, मैं ये कह रहा हूँ कि कोर्स करेक्शन जरूरी है। RSS ने भी बीच बीच में कोर्स करेक्शन किए हैं। अगर आप गोलवलकर से देवरस के बीच में जाइए, मैं मैं यूं ही नहीं हवा में कह रहा हूँ, आप उनके डॉक्यूमेंट्स पढ़िए, उनकी पॉलिटिकल लाइन पढ़िए, अलायंसेस के बारे में, गांव में काम करने के बारे में, स्कूल के बारे में। इतनी जो स्थिति खतरनाक आज पहुंची है, स्थिति इतनी इतनी जो जटिल हुई है, उसके पीछे भी बहुत सारी कहानियां हैं। उन कहानियों को बड़े बड़े एकेडमिशियंस ठीक से नहीं देख पाते। मेरा ये कहना है कि हम इस बात को क्यों नहीं तवज्जो दें कि Congress के अंदर भी एक बीजेपी हमेशा रही है। Congress के अंदर, या यूँ कहा जाए कि Congress के अंदर एक जनसंघ हमेशा मौजूद रही है। आप ये देखिए कि हम आज की बात नहीं कर रहे हैं, प्रजा परिषद ने जब आंदोलन किया जम्मू कश्मीर में, वो कौन लोग थे जो प्रजा परिषद का आंदोलन लीड कर रहे थे? सारे RSS के लोग नहीं थे, सारे हिंदू महासभा के लोग नहीं थे, उसमें तो सब कुछ है, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है कि Congress के लोग भी इन्वॉल्व थे जो चाहते थे कि शेख अब्दुल्ला को किया जाए। ठीक उसी तरह से हम अगर सत्तर अस्सी के दशक में भी देखें, मैंने तो अपने जीवन में अनेक लोगों को देखा है जो Congress पार्टी में हैं और बिल्कुल हिंदुत्ववादी हैं दिमाग से, फैसले तक करवाते हैं। आप, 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 मैं शाहबानो की बात केवल नहीं करूंगा, मैं बाबरी मस्जिद डिमोलिशन की बात कर रहा हूं। उस वक्त Congress पार्टी के बड़े-बड़े नेताओं का और उस समय की केंद्र सरकार का क्या रोल था। तो एक सॉफ्ट हिंदुत्व या हिडन एजेंडा Congress के अंदर भी इस, इस तरह के रहा है। और इसके लिए हमें समझना होगा कि भारत यूरोप नहीं रहा, ये वर्ण व्यवस्था का देश है और ऐसी वर्ण व्यवस्था पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। ठीक है, एथनिक कम्युनिटीज़ हैं और रेसेज हैं, लेकिन ऐसी वर्ण व्यवस्था तो पूरी दुनिया में कहीं नहीं है जनाब। तो इस वर्ण व्यवस्था को समझने में देखिए, एक अंबेडकर को एक जगह बहुत महत्व के साथ हमें याद करना चाहिए कि उन्होंने साफ कहा था कि हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी और इसका जो असली जो राष्ट्रीय चरित्र है तब तक नहीं उभरेगा जब तक हिंदुत्व और वर्ण व्यवस्था रहेगी। हिंदुत्व शब्द उन्होंने यूज नहीं किया, लेकिन उसका मतलब वही है कि वर्ण व्यवस्था डेमोक्रेसी की दुश्मन है, वो एक, एक लोकतंत्र की दुश्मन है, एक राष्ट्र की दुश्मन है वर्ण। और जब तक जाति है तब तक हिंदुत्व है, जब तक हिंदुत्व है तब तक जाति है। मुझे लगता है कि इस बात को भी भारत के वामपंथियों को समझना चाहिए था।